Hello everyone, good morning and Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की ब्लेसिंग से मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो ये बिल्कुल मॉर्निंग मॉर्निंग का टाइम है। तो यहाँ पे मैंने झाड़ू वगैरह लगा लिया था, उसके बाद मैंने व्लॉग स्टार्ट किया है। तो आज ना मुझे पूरे घर की डीप क्लीनिंग करनी है, वो इसलिए क्योंकि अभी मेरा पीरियड टाइम चल रहा था। तो उसके बाद से एक होता है ना कि चलो अब आ, हर जगह गंदा गंदा ही लगता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि बेडशीट वगैरह तो चेंज करनी ही है। वैसे भी आज मुझे पाँच छः दिन हो गए थे एंड हेयर वॉश भी करना था, तो फिर मुझे लगा कि बेडशीट तो चेंज करनी है, चलो साथ साथ पर्दे भी कर देते हैं। और फिर बेड वगैरह पे वैसे टाइम पे सो ब्लैंकेट वगैरह सब चीज़ यूज़ करो तो फिर पता नहीं गंदा गंदा सा लगता है। तो मैंने सोचा था कि अभी जो पतली वाली मेरी ब्लैंकेट है उसे भी मैं हटा दूँगी, आई मीन वॉश करके उसे रख दूँगी और जो मोटी वाली ब्लैंकेट होती है वो निकाल लूँगी। तो ये देखो, ये वाली जो ब्लैंकेट है ना, मैं इसे डाल रही हूँ अभी वॉशिंग मशीन में। और पर्दे वगैरह भी मैंने खोल लिए थे। तो अभी ना आज मेरा तीन या दो, तीन लोड लगने वाला है, तो हाँ, तीन बार आज मशीन चलेगी मेरी। तो अभी मैंने सिर्फ ब्लैंकेट डाले हैं और क्योंकि वो ब्लैंकेट ही ना भीगने के बाद बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है और मेरा वॉशिंग मशीन ऑलमोस्ट साढ़े छः के जी का ही है, तो इसलिए मैं इसमें ज़्यादा हैवी वेट नहीं डालती हूँ। और अभी उस ब्लैंकेट के साथ मैं सिर्फ मैट्रेस का कवर डालूँगी, तो एक लोड में सिर्फ वो दो चीज़ धुलेंगे। तो अभी जब तक मेरे ब्लैंकेट को मैंने डाल दिया है वॉशिंग मशीन में, उधर मशीन भी अपना काम कर, इधर मैं भी अपना काम कर रही हूँ। तो यहाँ पे मुझे ये आज जो सबसे ऊपर वाला रैक है ना, उसे क्लीन करना था। तो इसे मैंने दिवाली पे पूरा डीप क्लीन किया था। जो मैंने प्लास्टिक के पेपर बिछाए हुए हैं ना, वो हटा कर मैंने पूरा मॉप से पूरा ऊपर पोछा लगाया था। उसके बाद फिर मैंने वो प्लास्टिक पेपर बिछाई थी। तो दिवाली के टाइम ही हुई थी और अभी तो एक डेढ़ महीना हो गया, एक एक महीना तो ऑलमोस्ट हो ही गया होगा मे बी। तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो बहुत धूल गंदगी बैठ जाती है, तो हाथों हाथ मैंने पंखे को भी साफ़ कर दिया। और पंखे से अब जो भी धूल गंदगी गिरी है ना, तो ये मैट्रेस के कवर पे ही गिरी है। तो मैट्रेस के कवर को मैं ईज़िली निकाल लेती हूँ और इसे भी मैं ब्लैंकेट के साथ ही फर्स्ट लोड में इसे चला दूँगी, क्योंकि जितनी जल्दी ये धुलेगी उतनी ही जल्दी ये सूखेगी भी। और अभी उतनी धूप भी तेज़ नहीं हो रही है हमारे इधर, थोड़ा बादल बादल सा छाया हुआ है इसीलिए। और बिना कवर लगाए फिर मैं बेडशीट कैसे ही बिछाऊंगी, आप ही सोचो। तो यहाँ पर मैंने मैट्रेस के कवर को भी डाल दिया है वॉशिंग मशीन में। अभी सिर्फ दो ही चीज़ें, ये ब्लैंकेट एंड ये मैट्रेस कवर। फिर सेकंड लोड में जो भी धुलेंगे तो सिर्फ बेडशीट और पर्दे धुलेंगे। तो यहाँ पे मैंने पानी खोल कर थोड़ा सा और पानी मुझे इसमें नीड लगी कि पानी इसमें और चाहिए होगा, नहीं तो ये घूम नहीं रहा था क्योंकि ब्लैंकेट बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता है। उसके बाद अब इधर मशीन को कंप्लीट करने के बाद मैं आ गई थी बैल्कनी में। बैल्कनी आज मुझे वॉश करना था और बैल्कनी में देखो मेरे हस्बैंड के जूते भी मैंने कल धोए थे तो वो सारा कुछ सूख रहा था। फिर पता नहीं वहाँ पे वीडियो मेरी मेमोरी की वजह से ना अपने आप ऑटोमेटिकली बंद हो गई, तो आगे का कुछ शूट नहीं हुआ। तो ये मैं फिर वो वाली बैल्कनी, फ्रंट बैल्कनी धोने के बाद ये जो ये मेरा बैक साइड की बैल्कनी है तो इसे भी मैं धोने आ गई थी। तो आ, ऐसा लगता है ना जिस दिन हेयर वॉश करो तो लगता है ना कि पूरा शुद्ध शुद्ध हो जाते हैं हम लोग, तो ऐसा लगता है कि पूरा घर को भी पूरी तरीके से शुद्ध कर दे। और अभी जब मैं वीडियो एडिट कर रही हूँ तो इतनी शांति मिल रही है ना घर पे, मतलब एक कल तक तो लग रहा था कि घर बहुत ज़्यादा गंदा इधर उधर बिखरा पड़ा है। तो खैर ये सब तो हम हाउस वाइफ का डेली का काम है, इससे कभी हम लोग पीछे नहीं भाग सकते हैं। तो अभी मैं आ गई हूँ यहाँ पे सेकंड वाले बेडरूम में, जो अभी मैं बालकनी धो रही थी ना, उसी बालकनी में ये अटैच है, मतलब इसी रूम से बालकनी अटैच है। तो यहाँ पे ये मेरा आयरन वाला बेड है, या ये ना गेस्ट के लिए ही हमने रखा हुआ है कि कभी कोई आए जाए फैमिली रिलेटिव तो उनके लिए ईजी हो। तो यहाँ की भी बेडशीट मैंने चेंज कर दी, मतलब हटा दी, बिछाऊँगी तो मैं नहाने वहाने के बाद ही। तो यहाँ भी उसी बेडशीट से मैंने छज्जे पर भी कपड़ा मार दिया जो ऊपर वाला रैक है, और पंखे को भी साफ़ कर लिया। इस रूम का पंखा बहुत कम चलता है क्योंकि सोते तो रात में हम लोग उसी कमरे में हैं, तो इसमें उतनी गंदगी नहीं बैठती है। और बस वही हल्के हल्के गीले कपड़े से कपड़ों को तो मैं दो तीन बार उतर के जा रही थी, धो धो के ला रही थी, लेकिन सब कुछ क्लिप में ऐड नहीं कर सकती, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता और बहुत लंबी लंबी क्लिप्स मेरी शूट भी हो गई है, बहुत ट्रिमिंग करनी पड़ी मुझे बहुत जगह से। तो ये सब पंखा वगैरह ऊपर की क्लीनिंग हो जाती है ना, फिर आराम से आप नीचे में लास्ट में अपना पोछा वगैरह लगा के आप नहाने जा सकते हो। तो मेन डोर का दरवाज़ा पोंछने के बाद अब मैं आ गई बेडरूम के दरवाज़े पोंछने के लिए। सभी दरवाज़ों को, जितने भी डोर्स हैं, विंडोज़ हैं, सब चीज़ को मैंने अच्छे से पोंछा। और डस्टिंग के लिए मैंने दो तीन कपड़े रखे हुए हैं, तो कपड़ों को चेंज कर कर के मैंने यूज़ किया। और विंडोज़ को क्लीन करने का क्लिप मैं नहीं शूट कर पाई क्योंकि ना मैंने सिर्फ आपको फोर्टी परसेंट अपने थर्टी फोर्टी परसेंट ही अपने काम आपको आज शो किए हैं। जितना आज मैंने किया है, मैंने तो लगता है सिक्सटी परसेंट मैंने शूट ही नहीं किया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ओवर काम हो जाता है यार, क्या ही बताऊँ। और ये मेरा छोटा सा हॉल एरिया है जो मेरा हॉल से ही किचन गया हुआ है। तो यहाँ पे ना मुझे आज फ्रिज के पीछे की भी सफाई करनी थी, तो फ्रिज के साइड डेली तो मैं हाथ घुसा कर ही पोछा लगाती हूँ, उधर तो मॉप वगैरह से पोछा लगना पॉसिबल है नहीं तो मैं हाथ घुसा कर पोछ ही देती हूँ, लेकिन पता नहीं मन में एक बैठ जाता है ना कि यार गंदी होगी गंदी होगी, लेकिन पता एक बाल तक नहीं थी उधर। तो मैं इतना क्लीन डेली बेसिस पे करती रहती हूँ ना तो इसीलिए मुझे उतना टाइम लगता भी नहीं है। तो अभी देखो कपड़ों को भिगा कर मैं ना दीवारों पे भी हल्का हल्का कपड़ा मार देती हूँ और नीचे जो मार्बल वगैरह है जो पीछे साइड से ना तो उधर भी सारा कुछ अच्छे से मैं कपड़े से पोंछ देती हूँ। अभी मैंने ले लिया है मेरा जो अभी ट्राउज़र है शायद ये मेरा धोने के लिए मैंने रखा हुआ था तो ये सॉफ्ट वाला ट्राउज़र है मतलब जो थोड़े वुलन टाइप के होते हैं ना उस टाइप के। तो इससे बड़ा अच्छा साफ़ होता था। मैंने सोचा कि चलो कॉलिन डाल के फ्रिज को भी लगे हाथ पोंछ देती हूँ, उसके बाद फिर फ्रिज का कवर वगैरह भी धोना है तो अपना क्लीन करके रख लूँगी। तो क्या है, धोने के बाद सूख जाएगा और तुरंत से लगा दूँगी उसे। तो यहाँ पे मेरी फ्रिज हो गई है क्लीन और इस टाइम मेरे हस्बैंड नहाने घुसे हुए थे वॉशरूम में तो मैंने बोला कि आप वॉशरूम का काम फटाफट कर लो, फिर नहीं तो <laughs> मुझे टाइम लग जाएगा। तो वो शायद मुझे कुछ बोल रहे थे, उनका नहाना हो गया था, बोल रहे थे टावल दो ला के। तो उसके बाद अब मैं आ गई हूँ लास्ट अपना पोछा लगाने के लिए। पोछा ऐसा चीज़ है ना कि लास्ट का काम है, सबसे ऊपर की सारी क्लीनिंग डस्टिंग होने के बाद अब आप सीधा आप नहाने जा सकते हो, फ्री हो गए।
तो फाइनली मैं आ गई हूँ नहा वहा कर और अब बहुत ज़्यादा फ्रेश लग रहा है। इतनी मतलब इतनी भागम भाग हो जाती है ना सुबह से, इतना सारा काम हो जाता है जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है। मतलब मैंने तो सिर्फ आपको फोर्टी परसेंट अपने काम का दिखाया है और लगता है सिक्सटी परसेंट मैं शूट ही नहीं कर पाई। इतनी भागम भाग रहती है, कहाँ कैमरा सेट करो, कहाँ काम का, मतलब इतनी जगह जगह। अब जैसे मैंने अब खिड़कियाँ वगैरह पोंछते हुए नहीं शूट किया, बहुत सारा काम था। फिर पोछा लगाने का भी थोड़ा सा ही क्लिप बना था, तो बहुत सारा काम वो हो जाता है यार, मतलब एक्स्ट्रा काम हो जाता है। अभी नहा वहा कर आई हूँ और अभी टाइम हो गए साढ़े ग्यारह। अब मैं जा रही हूँ पूजा करने के लिए। मतलब मैं सुबह जब से उठी हूँ तब से कंटिन्यूसली लगी हुई हूँ। सिर्फ मैंने चाय पी थी और उसमें मैं दस या सात मिनट बैठी होंगी, सात आठ मिनट बैठी होंगी, दस मिनट भी प्रॉपर नहीं बैठी होंगी चाय लेकर। जितनी देर चाय पिया उतनी देर ही फ़ोन देखा, उसके बाद जो कंटिन्यूसली मैं काम में लगी हूँ ना, मतलब अभी मेरी मशीन का तीसरा लोड चल रहा है, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये देखो, ये अभी मशीन का तीसरा लोड चल रहा है। और पहले लोड में मैंने ब्लैंकेट और मैट्रेस के कवर धोए, दूसरे लोड में ये रही सारी बेडशीट और सारे पर्दे, ये सारे पर्दे धुले हैं।
ठीक है। और अब तीसरा लोड चल रहा है जिसमें जो खुले हुए कपड़े हैं मेरे हस्बैंड के, मेरे जो डेली बेसिस पे यूज़ होते हैं, उनके ड्यूटी के यूनिफॉर्म, ये सारे कुछ मतलब अभी तीसरे लोड में मैं धुल रही हूँ। और ये फाइनल लोड है। और मशीन लगाने का एक काम ये भी पड़ता है ना कि ये देखो पूरा हॉल में ये पानी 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 हो जाता है। सुबह से मैं कितनी दो बार पोछा मार चुकी हूँ और अब जब अब जब मशीन समेटूँगी तब जाके ये पानी को लास्ट में वाइप करके उसके बाद मेरा काम हो जाएगा इधर वॉशिंग एरिया का फिनिश। तो अब मैं जा रही हूँ फ़िलहाल पूजा करने क्योंकि बहुत ज़्यादा लेट हो गया। मुझे भूख इतनी ज़ोर की लगी थी ना साढ़े दस बजे से ही, तो मेरे को लगा कि नहीं यार अब हो ही गया है सब कुछ, तो फाइनली अब नहा लेते हैं, पूजा वूजा करके ही खाएंगे। तो चलो मैं जा रही हूँ पूजा करने। पूजा करने का भी कोई भी क्लिप मैं शूट नहीं करूँगी, व्लॉग बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो I hope आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो like, comment, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। कुछ नहीं कीजिएगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर न्यू है तो। और ये जो ये व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। दूसरा अगर व्लॉग स्टार्ट करूँगी तो फिर मैं यहीं से स्टार्ट कर लूँगी। और मेरी फ़ोन में मेमोरी भी नहीं है यार, स्पेस भी ख़त्म हो गया है। कितने क्लिप शूट करें तो बीच बीच में ही वीडियो ऑफ हो जा रहा है ऑटोमेटिकली। तो बहुत सारा स्पेस भी क्लीन करना है मुझे। तो चलो फाइनली मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, और इस व्लॉग को अपना सपोर्ट और प्यार ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए take care, bye bye and love yourself always.